Hello student, आज हम पढ़ेंगे chapter 5, democracy और इसमें आज जो हमारा topic होगा हो है demerits of democracy यानि कि democracy की limitation या इसके वेखा में हम कम्या भी कह सकते हैं कि democracy के अंदर कौन कौन सी कम्या पाय जाती हैं या इसको बुराई भी कहा जा सकता है, या democracy की बुराई है कि देमेरिट्स मतलब क्या हुआ यह कमिया दो फॉलविंग और देमेरिट्स और देमोक्राइश और जो यह निचे दे रखें और दैमोक्राइश की डिमेरिट्स है विच इन आजब लिज और इसको हम एक रीजन भी बता सकते हैं कि डैमोक्राइश को ना पसंद करने का क्या और इसको रिजन ऑफ पिस यह भी कहा जाता है तो स्ट आप कंफियोजन रिकार्डिंग दीमक्रेशी से एक यह जोड़ी सब्सक्राइब करते हैं लोगों करते हैं अब अब्री इंदूएजर उपने कि वह अच्छा और बुरा सोचने के बाद ही वह जो भी आपनी राय देता है देरफोर इट प्रोवाइट उनिवर्सल फ्रंचाइज तो एवरी इंडिविजर और इसी वज़े से इसने हर इंडिविजर को यूनिवर्सल फ्रंचाइज प्रोवाइट की है जिसकी एटीन या एटीन येर से अबव है और ऐसा मानता है कि इंडिविजर इस मैचिर कि जो इंडिविजर वह समझदार है एफ टो टेक डिसीजन वह अपना डिसीजन ले सकता है रिगार्डिंग पॉलिटिकल इशू पॉलिटिकल इशूस को लेकर बट दो कृटिक्स लिकिन जो कृटिक् मानते हैं that in his root form human being is mindless creature कि अगर हम कि देखे human being को अगर इसकी जड़ देखी जाए तो जो human being है को mindless creature यानि कि उसके अंदर दिमाग नहीं है ऐसा जो क्रिटिक्स है वो मानते हैं who is influenced by the emotion and passion जो की प्रभावित हो जाता है एक human being mindless creature है जो की प्रभावित हो जाता है emotion से और passion से emotion मतलब भावनाए और passion मतलब जुनून मतलब अगर उसके emotions और passions आ जाते हैं तो जब यह दोनों चीजा आ जाते हैं तो इंसान की सोचनी समंद्र की शक्ति काम हो जाती है एंड वेन सच इंडविजल आर गिवन युनिवर्सल फ्रंचाइज और अगर ऐसे व्यक्ति को युनिवर्सल फ्रंचाइज दे दी जाती है तो दैन वी गैट क्राउट ऑफ बीर इंस्टीड ऑफ डैमोक्रेसी इनक्ट्रेसी इनक्ट्रेसी तो हम लोग क्या पाते हैं एक भी लोगों के भीढर होए तो जो क्रिटिक्स साइबनें हर व्यक्ति समझदार नहीं होता है और उनक्रेसी हैं और व्यक्ति के वजह से वह घखता है और अगर एसे व्यक्तिव को अगर हम युणिवर्सल फ्रंचाइज दे तो वो अपना डिसीजन नहीं ले पाते हैं वो और परेशन के वजए से यह वह गल्ट डिसीजन ले लेते हैं और गल्ट भो वह अपना ओर्प्रेशन लेता हैं तो इनके साब से जो मैंन Maural क्रीचर तो मैंन ले स्केज़ेडिन्स में और रॉद्द समस्ता है और जो इंसान तो यह इनके बीच में confusion है कि अलग अलग लोग अलग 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 करते हैं दैन सेकेंड जो है neutrality in intellectual intellectualist class neutrality मतलब कि वो इस बात पर ध्यान नेते हैं अधिक जो इनके बीच्ट स्था अधिक यह इस इस इंप्रेंज ऑफ काइंटाइट विसाइड क्वेलिटी और इस वी इस इस सिस्टम अव वांटिटी क्वावलिटी और इस एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर क्वांटिटी है quality नहीं है, so in this system और इस system के अंदर जो intellectualist है, class do not take part properly in society, तो जो समझदार जो लोग है, intelligent जो लोग है, वो समाज के अंदर सही प्रकार से participate नहीं करते हैं, तो यह हो गया, utility of intellectualist class, second वाला हो गया, and then उसके बाद आता है, आपका confusion in the claim of importance of education, अब इसमें democracy में दावा किया जाता है, कि लोगों को educate किया जाता है, इसमें लोगों को politics से related education मिलती है, लेकिन इसमें भी confusion है, डावा किया गया confusion का, और this claim regards democracy that provide education of social science की है, समाज का, समाजिक विज्ञान के बारे में education provide करती है, या ethic और patriotism में देश भक्ती की भावना जगाती है, लोगों का अंदर देश भक्ती की शिक्षा देती है, तो each of its individual is absolutely confusing, कि वो हर व्यक्ती को देश भक्ती की भावना या देश भक्ती की शिक्षा देना या समाजिक विज्ञान उसके बारे में लोगों को शिक्षा देना, इस से related यह जो दावा किया जाता है, इसमें भी confusion बहुत ज़्यादा माना जाता है, तो यह तो दावा कियाता है कि लोगों को इसमें हम education प्रोवाइट करते हैं, जो यह democracy जो है, वो अपना opinion प्रेजेंट करती है, और every important issue, हर important issue पर, जो भी वो अपना opinion प्रेजेंट करती है, वो self-interest से related होता है, selfish हम वो सकते हैं कि अपनी स्वार से उनके स्वार से नहीत होता है, वो selfish interest होता है and promote it in the name of welfare of mission, और खुद के interest को या स्वार्थपन के जो उनका स्वार्थी रूप है या स्वार्थ को उनके उसको प्रमोट करते हैं, उसको बढ़ावा देते हैं, रास्ट के भलाई के नाम से, यानि वो एक तरह से वो अपना काम सिद्ध कर दे होते हैं, वो हर political party वो सिर्फ अपनी party के ब बारे में सूचती है, और कोई भी नेशन के बारे में नहीं सूचता है, तो वो मतलब अपना self-interest जो है, उसको प्रमोट करते हैं, देश की भलाई के नाम से, या वेलफियर ऑफ नेशन के नाम से, वो एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारो तो एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, और साथ में जो फीलिंग है, अलग-अलग पब्लिक ग्रॉप्स की, उसको वो बढ़काने का काम करते हैं, और साथ में वो अट्रेक्ट करते हैं, कि उसके फेवर में वो आ जाए, नहीं कि हर पॉलिटिकल पार्टी चाहती ही, कि जै और डेमो क्रेटिक्स से र्लेटेड भी कन्फ्यूजन है, और डेमो क्रेटिक पॉलिटिकल और पॉलिटिकल और फ्रीडम और एक्विलिटी, ऐसा वाने जाता है, जो डेमो क्रेसी है, लोग तंत्र है, वो नागरिकों को राजनेदिक आजादी और समानता देते हैं, बट और नहीं इक्वालिटी देती है तो एकनामिक फ्रीडम ही नहीं होगी तो फ्रिदम तो किसे भी व्यक्ति की political freedom or equality become useless वो बेकार हो जाती है तो या नहीं सबसे बहले क्या चाहिए economic freedom or equality चाहिए होती है जो नहीं मिल पाती है तो जब यही नहीं है तो political freedom or equality बेकार हो जाती है useless हो जाती है in democratic election democratic election के अंदर people from wealthy background जो लोग passive वाले होते हैं जो लोग पैसे वाले होते हैं जिनका background काफी संपन होता है contest election वही लोग चुनाव लड़ सकते हैं यह यह हैं कि वह लड़ पाते हैं वही चुनाव लड़ पाते हैं and they are elected due to their power and influence और वह इलेक्ट होते हैं क्योंकि उनके पास पावर होती है या उनका प्रभाव होता है and when the most of the people in the legislature in a legislature are rich और अगर देखा जाएं बहुत सारे जो लोग हैं legislature के अंदर वह rich हैं they form such law which are only for the benefit of wealthy section क्योंकि legislature के अंदर बहुत सारे जो लोग हैं वह rich हैं अमीर हैं तो वह लोग इस प्रकार का law बनाते हैं जिससे कि उसका benefit के वल wealthy section को ही हो पैसे वाले लोगों को ही हो in this way the political freedom और इस प्रकार से जो political freedom है या equality है गरीब section की पूर section की become useless वह क्या जाती है बेकार हो जाती है कि यहां पर दबदबा किसका हो गया पैसे वालों का हो गया तो पूर से section become useless यह बेकार हो जाता है due to this इसकी वजह से जो economic inequality है वह और ज्यादा से नहीं मिल पाती है तो यह हो गया confusion regarding the democratic freedom and equality कि कहते हैं कि लोग तंत्र में आजादी भी है और समानता भी है तो इसको लेकर भी confusion है कि politics में तो उन्होंने कह दिया कि समानता है और आपको freedom भी है लेकिन जब अगर economic freedom or equality ही नहीं तो फिर political equality का कोई कोई इसकी वैल्यू नहीं नहीं तो फिर side effect of the political party political party का side effect political party are considered to be utmost important for the running democracy और democracy को चलाने के लिए या लोग तंत्र को चलाने के लिए political party को एक important दर्जा दिया गया है यह उसको बहुत ज़्यादा important माना गिया है but there are various demerits लेकिन इसकी भी बहुत सारे demerits of the political party system and due to these parties और इनी पार्टी की विज़े से political environment get polluted और जो राजनेतिक परियावरण है या हम कैसे वातावरण जो है राजनेतिक वो पूरी तरिके से pollute हो चुका है in democracy democracy के अंदर in a theoretical form अगर हम theoretical form के अंदर देखें तो all the political parties are forming nation interest जितनी भी political party वो बना जाती है रास्ट के लिए मतलब रास्ट की भलाई के लिए और यह लोग कई प्रकार के political social और economic policies बनाते हैं benefit of nations रास्ट की भलाई के लिए और लेकिन अगर हम देखें कि actual में all the political parties give importance to patriotism towards their respective party कि वो जिती भी political party है वो importance देती है देश्वक्ति नहीं कह सकता है हम इसको पार्टी कह सकता है कि वो देश्वक्ति के बजाए वो पार्टी भक्ति को ज्यादा importance देती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो अपने party के प्रति ज्यादा भक्ति दिखाती है उनके लिए देश्वक्ति नहीं उनके लिए अपनी party important rather than the patriotism towards the nation तो यह इसमें बता दिया देश्वक्ति के बजाए उनके लिए पार्टी भक्ति जादा जरूरी है तो यह क्या दिया side effect of political party हर political party अपना स्थित्व बनाए रखने के लिए देश के नाम पर कि अपने अपनी स्वार्थ को सिद्ध करने का काम करती है या अपने party को डवलब करने का काम करती है इसके बाहर रहता है इसके अंदर irresponsible मतलब क्या होता है वैसे मैरिट में बताये था कि democracy में responsible होती है अपने citizen के प्रती लेकिन actual में अगर हम देखें तो यह गवर्मेंट जो होती है वह irresponsible हो जाती है तो यह इसमें बताया है इन theoretical form अगर theory के रूप में हम देखें तो democracy is said to be a government which is responsible towards the people जो अपने लोगों के प्रती responsible होती है बट इन actual democracy लेकिन हम अगर actual democracy में देखते हैं तो यह एक irresponsible form of government है no party take the responsibility कोई भी party है responsibility नहीं लेता है failure की अगर कुछ गलत हो जाता है तो उसका जो शे होता है वो दूसरे को देता है कि गलत हुआ है तो इसकी वज़े से हुआ है मेरी वज़े से नहीं है तो which take place in a democracy government जो के democratic government के अंदर होता है whenever a big failures take place जब कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ी अगर घटना कर जाती है या बहुत बड़ा गलत काम हो जाता है तो the government holds the movement of movements and obstacles put forward the opposition party तो अगर कुछ गलत होता है तो जो government होती है वो अंदोलन स्टार्ट कर देती है और obstacles उठाना obstacle रुकावटें पैदा कर दिखती है किसके लिए opposition party के लिए तो government कहती है कि यह सब कुछ जो कुछ हुआ opposition party के वज़े से हुआ opposition party कहती है कि सब कुछ government के वज़े से हुआ है कोई भी जना responsibility लेनी को तैयार नहीं है इस failure के such failures on a contrary opposition party hold the policies of ruling government to be responsible for all the channels जो भी घटनाय घटती है जो भी दंगे फसा जो भी होते हैं तो opposition party तो political party को responsible मानती है कि इनों ने ऐसी policies बनाई है इसकी वज़े से ऐसा हो रहा है और जो पर और जो गावर्मेंट होती है वो opposition party पर blame करती है कि इसकी वज़े से इनकी वज़े से ऐसा हुआ है तो कहने का मतल सब्सक्राइब की संपत्ती और समय दोनों की बरबादी वेस्टेज मतलता है बरबादी इन डैमोक्रेसी डैमोक्रेसी के अंदर को बनाना या कानून को बनाना बहुत सारा पैसा और बहुत सारे समय को वेस्ट करता है और जितने भी काम होते हैं उनके लिए अलग अलग कमिटी बनाई जाती है अगर देखें बहुत सारी जो राष्ट की संपती है या समय है अगर आप इलेक्षिन के अंदर दिखेंगे तो बहुत सारा पैसा खर्च होता है बहुत सारी संपती करच उती है और बहुत सारा समय खर्च होता है जो यह लोग प्रचार-प्रचार करते हैं उसके अंदर एक तरफ तो इस वेरी एक्सपेसिफ प्रोसेस एक तरफ ये बहुत जब घड़ा खर्चिला प्रकडिया है और इन कॉंटेक्स्ट तो मनी मनी को लेकर अगर पात करें तो तो इसमें क्या बता गया है कि इसके अंदर जो टैमोक्रेसी के अंदर पब्लीक वैल्ट और टाइम की वेस्टेज रहें डेन उसके बाद है डिसेंटर सब्सक्रायअ सब्सक्राइब गोड़े हो गया नहीं होते हैं बाल 토orfिव को एक डूट पीपल नोगों की लोगों का SHерм पर दो नोट कीप एनफ इंटरेस्ट लिकिन जो वोट देने वाले हैं जो अपने रिप्रेजंटेटेव को चुनने वाले हैं वह इंट्रेस्ट नहीं दिखाते हैं एलक्षिन प्रॉसेस के अंदर आफ्टर इमेंस एफट और काफी कोशिश करने के बाद पाइद पॉलिटिक इनकी जो अकाउंट है 50-60 वो टर्न आउट हो जैते हैं लोग जाते हैं कुछ लोग जाते हैं कुछ नहीं जाते हैं वोट देनी के लिए तो इट बिकम क्लियर फ्रॉम दिस और यह क्लियर होता है देट देट डियू तो दिमैरिट प्रेजंट कि यो देमेरिट प्रेजंट इस डाएं डावरेंट नहीं करते हैं मतलब उनको कोई भी अच्छी नहीं लगते हैं अपने आपसे बता दिया ठीके वोट डाल दिया अपार्ट फॉम इस इसके अलावा न ऑल्ट वोटर्स जो नौट काज यह वोट इस जितने वी वोटर्स होते हैं वह अपने वोट को अ जैन यूजली लेस्क्वालिफाइड तो उसे क्या होता है कि जो कम क्वालिफाइड या अपोर्ट डिस टाइप का जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है वह एलेक्शन जी चाहता है जैनर आइस इसमें था डिस इंट्रेस्टेड रही उन जूसेट बंनाने में força मैण से नंधा करशंद essas क्या क्या Schmidt अगर वार की केस को अगर हम लें अधर सच टाइम उप्राइसिस और कोई भी अगर कोई क्राइसिस आती है यह कमजोर नदर आती है है इसके अंदर जो पावर इसको डिस्टिब्यूट कर दिया गया है अलग-अलग और मिन्स के अंदर in this system इस system के अंदर इस नॉट पॉसिबल टो टो टेक विक और इस सिक्रेट इसे और जब पावर दिसंट्रलाइस होती है तो ऐसे सिस्टम के अंदर यह पॉसिबल नहीं होता कि तुरंट से और बिना किसी को बताएं कोई डिसीजन ले लिया जाए इन दे सेकंड वल्ड वॉर्ड ऑल अदर युरोपें डैमोक्राटिक्स जितने भी युरोपें डैमोक्राटिक कंट्री से ब्रिटेन को छोड़के यह सब इस्टर युरोप के वह प्रूब टूब नजर आए इन फ्रॉंट ऑब से विस्टी सोवियत युणिन के सामने यह जितने भी डैमोक्राटिक स्टेट थे इस्टर युरोपे कम जोर नजर आए क्योंकि जो नाजी जर्मनी उसमें एक ही वेक्टे डिसीजन लेता है तो पढ तो अभी हमने मेरिट्स के अंदर पढ़ा था कि जो डैमोक्रेसी है वो वर्ल पीस को सपोर्ट नहीं करती है बहुत सब्सक्राइब अलोचक वह इसा मानते हैं कि डाइबोक्रेटिक स्टेट आर गाप्टलिस्ट स्टेट है इस अधियर गवर्ट वार और जो एक अधियर पूंजी वादी पैसे वालों के तो जो एक अधियर आधियर जनम देती है वार को सब्सक्राइब और इस प्रकार से हम कह सकते हैं जो डैमोप्रेसी है वो वर्ल्ड पीस के सपोर्टर नहीं होते हैं कि एंप्रेजिब के अंदर दूसरी कंट्रीयों कर अपजा करना और अपने अपने एंपायर को बढ़ाना वोस्ट में सामिल होता है वेधि अगर हम इस्टॉरिकल पटेवी से देखें तो बृते इन फ्रांस और डेमोकरिक स्टेट्स अफ यूरोप इन्हों ने वार के पॉलिसी को अड़ाप्ट किया था साथ में इंप्रियोजम की पॉलिसी को अड़ाप्ट दिया गा अल्दो एड प्रेजंट टाइम और हला कि अट प्रेजंट टाइम जो प्रॉस्परस डेमोकरिक स्टेट्स यह उरोप के सीम टूबी इन अपोजिशन अब वो लोग वरोद करते हैं और प्रेटिकल इंप्रियोजम का यह दियर पॉलिसी आर गीविंग बट व न्यू फार्म ओप नॉमिक इंप्रियोजम लेकिन उनकी जो पॉलिसी जो उन्होंने पॉलिसी बनाई हैं वह जनम देती हैं एक नए प्रकार की इक्नॉमिक इंप् अब जैसे जो भी मल्टिनेशनल कंपनीज हैं या इंटरनेशनल एकनॉमिक ऑगनाईजेशन से यह फाइदा उठाते हैं यह अपना प्रभाव ड़ते हैं क्योंका प्रभाव होता है एकनॉमिक के अंदर क्योंकि सबसे ज़्यादा पैसे वाले होते हैं तो यह जो अफ्रिक फिलॉसफर हैं वह ऐसा मानते हैं दैट इन मॉडर्ण टाइम और से कि मॉडर्ण टाइम के अंदर भी डैमोक्रेसी एंड कैपिलिजम आर जॉइन लोग तंत्र और पुजिवादी यह दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं विद्वर नेगर और यह वर्ल्ड पीस या इसा होता है लेकिन इसा नहीं होता है तो वह सारी चीज़ें इसके बारे में अलूशना की थी बहुत सारी लोग है कि इनके अंदर यह यह कमियां पाई जाती हैं तो यह तो था आपका डिमेरिट अब नेक्स वीडियो गंदर में आपको अशेंचल कंडिशन और दे सक्सेस के बारे में समझाओंगी तब तक जो मैंने आपको बढ़ा है उसे पढ़ना है रिवाइस कड़ना है कुटे बाए हमने इस देखना